हुआ है आज की वीडियो में मैं आपको एथिल एमीन बनाने की प्रयोग साला बीदी को बताने वाला हूँ और की जरूरत के साथ क्या करते हैं और यह अब क्रिया क्या का लगता है हाफ मैं अपकरिया दो नंबर पूछ सकता है हम अपको मिल जाएगा चली पहले बता देते हैं लिखो प्रयोग साला में अभी मैं समझाता हूं आपको स्योरे समझ में जरूर आएगा बस सिर्फ लिख लिखी थोड़ा बस देखे प्रयोग साला में एथिल एमीन बनाने के लिए बस सिर्फ दो मिनिट हमें आप दो फिर उसके बाद आपको समझ जाता हूं क्या है प्रयोग साला में एथिल एमीन बनाने के लिए प्रोपे नेमाइड प्रोपिनोमाइड प्रोपियो नेमाइड को ब्रोमीन को ब्रोमीन और या वालिखो हुआ के साथ गर्म करते हैं क्या करते हैं गर्म करते हैं और यही जब गर्म करते हैं तो हमारा क्या बन जाता है या विक्रिया यह क्रिया भान यह क्रिया हाफ ही इसको समझेंगे देखिए प्रियोक साल में जब बनाते हैं तोि इतिव अमीन जब बनाते हैं तो हमारे साथ प्रोक्रोनमाईड को ब्रोमीन यह कैसाथ क effectiveness करते हैं तो वही अपक्रिय जो हमारा बनता है उसे अब क्या कहते हैं उसे हम क्या कहते हैं हाफ मैन ब्रोमाइड अब क्रिया कहते हैं या हाफ मैन यह अप्रोपियो निया माइड है प्लस पिरकार आहों ब्रोमीन तो बी आर तू ब्रोमीन फ्लस को यह टीक है कि यह पास किया बच रहा है alebr यहां से निकल रहा है ना के बी र क्लस यहां पर नीचे लिए रहा हूं निश are का क्या बच रहा है कितने कारबन दो के टू poop न इस यहां पर dites हो उल package आप जेख कितना हुआ है दो ऊपhtर है तो यहां पर कितने है दो है और यहां पर चार है तो यहां पर लिख दो अब दो क्या लिख देते हो दो लिख दो यहां पर प्लसका निसाने लगा दो ठिक ना प्लस टू को अब आप मिलाएंगे प्लस पर एक्षिं सही जाएगा यह क्या हुआ आपका प्रोप्य। वे हमारे पास क्या बन गया स्य इन जानि बन गया इं सब्सक्राइब ciao देख कि पिलोड शार्म समय क такого स्थीज्स प्रयोगत यहां पर बιάगर्म बनाया हूँ तबope इसमें सबसे पहले गोल पीदी का फिले लिये इसमें थर्मामीटर लगाया है हों पॉर्ग 친 rir मॉपर से ढालते हैं अब छान यहां पर बंध हुआ और बंध हुआ रिये और यहां पर बार नर कि हीसाहित अचिस को क्या करते हैं गर्म करते हैं यह गोलपेदी का फ्लास्क लेते हैं ठीक है न इतना समझेंगे यहां पर ठोड़ा यहां पर क्या झायद यहां से डालते हैं एoration है मीन डालते है ठीक है और एक बाट यासे ड की न पर रोपीओ ने माईड़ है ठीक है अब गर्मजल निखरता है से यहां से क्या निकल रहा है निकल रहा है अब यहां देखिए यहां पर भी थोड़ा खुला हुआ है यहां से क्या हम करते हैं यहां से हम ठंडा जल डालते हैं ठंडा जल यहां से डालते हैं अब यहां से ठंडा जल जा रहा है और यहां से गर्म जल निकल रहा है तो यह जो अपना अब क्रिया पूरा करेगा तो यहा तो आई हो पितना ज़रूर समझा आगा ऐगा आपको समझाते चल रहा हूं इतना समझ में आए ना अब इसके बाद वाला देखिए बनाने की विद्धि में क्या इसे लिखेंगे कि प्रयोक्साला में कैसे कैसे बनाते हैं देखिए इसमें एक गोल पेदी का फ्लास्क लेते ह हैं दिखिये संचे पहले मैंने गोलपेदी का प्राइस का लिए इस पर रख कर बर्नर की सहहता से जल उसमक कर यह जल मऌ जल उसमक है यह क्या हुआ अपका जल कर यह करते हैंspan कप लेता हुआँ से फिलास को एच्छा गोलपेदी का लेता हुए वे को यह लेते हैं इस फ्लास्क को जल उसमक पर रखकर बरनर की साहता से क्या करते हैं गर्म करते हैं बिंदुपाती की साहता से प्रोप्योनियमाइड को धीरे-धीरे फ्लास्क में गिराते हैं अब प्रोप्योनियमाइड जो होता है यहां से गिराते हैं प्रोपेनियमाइड को क्या करते हैं ध ताप का पता लगाने के लिए धर्मा मीटर लगा दिया दाखके कि कितंब है और थाप कितना रहाणजये पच्पन अंसेलसे असरा न चाहिए इसमें एथी ले मेन की वाम स्टे मुक्त ओता है वोर्त मुक्त होता जिससे हम वास्प संगनित में भेजते हैं ठीक है ना क्या क्या लिए थे सब कुछ आपको मैंने बताया पॉइंट दर पॉइंट ठीक है अब देखिए इसको आप बना दे लीजिएगा अपना यहां से इसे जाएगा न इसमें आ गया अब एक बार मैं थोड़ा बता दे रहा देखिए बॉसको बर्नर की साहता से क्या करते हैं गर्म करते हैं देनस के बाद आपका वास्प संगनित में जाता है यहां से गरम जल बाहर रिकल जाता नहिरा जल यांनि पानी पानी अंदर इसमें फहें पर कम घ्राही में एकत्रित हो जाता यहीं चीज़ी BEN scarf है जाते है देखे लीजे वास्पसंग्री ठंठा करने का कारे करता है यानि कि ठंड़ता करने के लिए काम करते है और उसे से पदोट ने यहां पर कारेते हैं है अब देखे और हमें एथिल फि लोडोड्लाइड में सुद्ध एथीलेमीन बंजाता है जब सोड़ियम हीडराकसाइЙ के साथ गर्मे करते हैं तो हमारा क्या बंजाता है एतिलमीन प्राप्त हे अज रोध को पूरा नमर्लेगा अभी भी कुछ लएगा मिलेगा क्या लिखना पड़ेगा र्रासा भिया थिक गूल लिखने बहुत इक गुट वह वह तो बहुत गुट में क्या रएगा ध्यान समझ एक इसके बहुत आसाने कुछ नहीं कटीन है ठीक है बहुत जी कूर में इसका जपसे पहले दिए कृथनांग कितना होता है ही इसका खुथनांग कर इसका कोफनांग कितना होता है 17 अंसलसियस होता है समझ में यह जल में गूल जाता है यह जल में क्या हो जाता है गूल जाता है मैं गुल जाता है लिखो यह जल में घुल जाता है गुल जाता है इसके यह बहुत तीसरा लिख तीन-चार लिख दोगे ज़ादा रह लिको बताए रहूंगा तो आपको समझ में आ जायंगा यह क्या होता है यह रंग हीन ज्वलन सील गैसा है है जोलन सील है गैस है यह क्या है रंग ही जोलन सील गैस है तीथरा पॉइंट क्लियर हुआ चोथा एका का और लिख लो दिए यह चारी प्रेक्रित की गैस है यह क्या होता है चारी प्रेक्रित की गैस है कि या क्या वोता है चाहरी प्रकृत का होता है या था ये होता है ठालते समंझ में आगे आप डाली है अगला रासायनिक गुड रासायनिक गुड में एक रियक्शन कराके दिखा दोगे न तो आपका हो जाएगा देखिए रासायनिक गुड में किस से करा रहा हूँ HCL Hydrogen Coloride के से करा रहा हूं न या सीए अल से जब कर लिंग तो हमारा क्या बन रहा है देखिए सीटो एच्पाइब एनच्टू एठीलीमिन किसे करा रहा हूं या सीएल से बस इतो सिंपल सी बात है यार बहुत आसान है सीधा लिख लो ऐसे जैसे लिखा है ना क्या लिखा है सी टू यह फाइब एन एच टू इंटू यहां पर लगा दो बस नहीं तो मत लगाओ यह लिख दो जाए लगा दो अच्छा रहेगा ना बस यहीं से क्रिये कर आखे गर एक दिखा दोगे आपको पूरा का पू सबसे पहले आते पहुचिए चलो जाओ फुड़ों बाई